नमस्कार। आज हम अपने physics paper second wave and oscillations में university में जो लास्ट ईयर question paper आया है, उसके क्वेश्चंस और आंसर्स को डिस्कस करने का पहला पार्ट कर रहे हैं। इससे आपको ये अनुभव होगा कि university में किस प्रकार के क्वेश्चंस आ रहे हैं और उन क्वेश्चंस को किस प्रकार से हमें आंसर लिखना है। जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस परीक्षा की दृष्टि से बनते हैं, किस प्रकार से पूछे जाते हैं, अपने टॉपिक के साथ साथ हमने आपको बताया है। आपको ध्यान होगा, अपना जो पाठ्यक्रम है तीन यूनिट में डिवाइड है और इन तीन इकाइयों के आधार पर जो अपना प्रश्न पत्र होता है उसके तीन खंड बनते हैं, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। पार्ट ए में दस क्वेश्चन आते हैं जो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप होते हैं। पार्ट बी में पाँच क्वेश्चन होंगे और पार्ट सी में तीन ऐसे टाइप क्वेश्चन आते हैं। पार्ट बी के क्वेश्चंस में और पार्ट सी के क्वेश्चंस में भी इंटरनल चॉइस हमको मिलती है। तो आज हम जो university एग्जाम का प्रश्न पत्र 2020 में आया था उसको हल करने का, उसको डिस्कस कर रहे हैं आपके साथ, और उसके जो आंसर्स हैं वो भी मैंने आपको लिख करके बताए हैं। आप देखिएगा, चूँकि पूरा अपना पाठ्यक्रम तीन इकाइयों में विभाजित है तो निश्चित रूप से आप समझ सकते हैं पार्ट ए में जो दस क्वेश्चन होंगे वो सामान्य रूप से प्रत्येक इकाई से तीन क्वेश्चन की रचना रहती है, किसी एक इकाई से चार क्वेश्चन जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन जो लास्ट ईयर परीक्षा में पूछा गया, विभव कूप की परिभाषा दीजिए। तो विभव कूप की परिभाषा क्या है? गतिशील कण की स्थितिज ऊर्जा और विस्थापन के मध्य में जो ग्राफ खींचा जाता है और उसमें जो ग्राफ हमें प्राप्त होता है, उस ग्राफ में न्यूनतम स्थितिज ऊर्जा वाली संतुलन स्थिति के इधर-उधर परिबद्ध क्षेत्र को हम विभव कूप कहते हैं। आप इसमें जो पोटेंशियल वेल का ग्राफ है उसको भी दिखा सकते हैं। मूल रूप से मैंने इसमें आपको क्या बतलाया है, जो भाषा आना चाहिए, न्यूनतम स्थितिज ऊर्जा वाली संतुलन स्थिति के इधर-उधर परिबद्ध जो क्षेत्रफल है वह क्षेत्रफल विभव कूप कहलाएगा।
सेकंड क्वेश्चन जो हम डिस्कस कर रहे हैं वह है सरल आवर्त गति की परिभाषा दीजिए और इसके उदाहरण बताइए। तो जैसा मैंने अभी आपको पोटेंशियल बेल के बारे में बताया था कि जब कभी कोई कण पैराबोलिक पोटेंशियल बेल में दोलनी गति करता है तो कण की दोलन गति को सरल आवर्त गति कहते हैं। और यह गति जो समीकरण है F is equals to minus K X अर्थात के द्वारा नियंत्रित होती है और यह गति में दोलक हमेशा साम्य अवस्था के इधर उधर कण की गति रहती है, जिसमें प्रत्यानयन बल विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होगा और सदैव ही साम्य अवस्था की ओर इंगित करेगा। इसमें जो ऋणात्मक चिन्ह है वो इसमें बताया है। तो मूल बात इसमें जो हाईलाइट होनी चाहिए वो F is equals to minus K X के साथ हमको बताना चाहिए कि यह गति में प्रत्यानयन बल अथवा बल अथवा त्वरण का जो मान है वह विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होगा, हमेशा साम्य अवस्था की ओर इंगित करेगा। ये बात इसमें ज़रूर आनी चाहिए। इसके कई उदाहरण दिए जा सकते हैं। अनेक उदाहरण हमने करीबन पाठ्यक्रम में अपने 10-11 उदाहरणों की इसमें विवेचना की है। आप कोई से भी दो उदाहरण लिख सकते हैं, स्प्रिंग द्रव्यमान का लिख सकते हैं, एलसी परिपथ लिख सकते हैं, टॉर्सनल ऑसिलेटर लिख सकते हैं। अनेक उदाहरण हमने जो दिए हैं उनमें से कोई से भी दो उदाहरण आप यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। फिर क्वेश्चन पूछा है प्रसामान्य विधा क्या होती है। तो इसमें आपको जो नॉर्मल मोड ऑफ वाइब्रेशन है उसके बारे में बताना चाहिए कि जब कभी कोई स्वतंत्र दोलक होता है तो जो उसका कंपन होगा वह मोड ऑफ वाइब्रेशन कहलाता है, कंपन विधा कहलाता है। तथा कंपन जो विधा है वह निश्चित रूप से एक वेरिएबल पर निर्भर करती है। जैसे कि अपने एक ही फ्रीक्वेंसी है तो एक ही वेरिएबल पर निर्भर करेगी और इस एक ही वेरिएबल पर जब ये निर्भर करती है तो यह कंपन विधा उसका नॉर्मल मोड ऑफ वाइब्रेशन कहलाता है। फिर लास्ट ईयर परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया, डैम्प हार्मोनिक ऑसिलेटर का क्या अर्थ है, अर्थात अवमंदित हार्मोनिक दोलित्र को बताइएगा। तो ये टॉपिक विस्तार से हमने डिस्कस किया है और अब आपको ये जानकारी है और याद भी हो गया होगा कि जब कभी दोलन गति हो रही होती है तो उसका कण प्रत्यानयन बल के साथ साथ कई और भी फोर्स हैं जो उस पर कार्य करते हैं, जैसे कि कोई फ्रिक्शन फोर्स हो सकता है, कोई विस्कस फोर्स हो सकता है, और ये ऐसे फोर्स हैं जिनके कारण दोलक के आयाम में धीरे-धीरे कमी होती रहती है, उसके कारण, उसका कारण है कि कुछ उसकी एनर्जी का लॉस होता है। एनर्जी के लॉस होने के कारण एम्पलीट्यूड के मान में कमी होती है और एक स्थिति बनती है धीरे-धीरे करके वह स्थिर अवस्था में आ जाता है। तो जो एनर्जी में लॉस हो रहा है जिसके कारण आयाम में कुछ कमी हो रही है, हम ऐसे दोलकों को अवमंदित सरल आवर्ती दोलित कहते हैं। इतना परिभाषा लिखना इसमें पर्याप्त होगा और इसमें कोई भी मैथमेटिकल डेरिवेशन की आवश्यकता नहीं होगी। <clears throat> फिर लास्ट ईयर एक क्वेश्चन पूछा गया कि अध्यारोपण सिद्धांत को समझाइए, अध्यारोपित सिद्धांत की विवेचना कीजिए। हमने यूनिट वन में अध्यारोपण सिद्धांत और अध्यारोपण सिद्धांत से संबंधित कई प्रकाशीय घटनाओं का जिक्र आपको किया है और आप जानते हैं जब दो तरंगें एक साथ किसी माध्यम में चलती हैं तो माध्यम के प्रत्येक कण किसी क्षण <clears throat> विस्थापन दोनों के पृथक पृथक विस्थापनों के सदिश योग के बराबर होता है। यह अध्यारोपण सिद्धांत कहलाता है। और इस अध्यारोपण सिद्धांत से चार प्रकार की प्रकाशीय घटनाएँ जन्म लेती हैं जो आपको ध्यान, ध्यान आ गया होगा। उनमें जैसे इंटरफेरेंस है, बीट्स है, स्टेशनरी वेव्स है, लिसाजूस फिगर है। ये चारों के चारों जो ऑप्टिकल इवेंट्स हैं, ये चारों की चारों प्रकाशीय घटनाएँ अध्यारोपण सिद्धांत प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन से ही जन्म लेती हैं और इन चारों का विवरण हमने पृथक से किया है। आपको चाहिए इन चारों की भी परिभाषा हम याद रखें, क्योंकि कई बार व्यतिकरण क्या होगा, संपोषी व्यतिकरण क्या है, विनाशी व्यतिकरण क्या है, अप्रगामी तरंग, बीट्स, इन पर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा गया फेज वेलोसिटी अर्थात कला वेग का क्या तात्पर्य है। तो माध्यम में जिस वेग से समान कला के तल का विक्षोभ आगे बढ़ता है उसे कला वेग कहते हैं, फेज वेलोसिटी कहते हैं। Locus of all point which vibrate in same phase is said to be phase velocity, वह, वह फेज वेलोसिटी कहलाएगा। फिर लास्ट ईयर क्वेश्चन आया है पार्ट ए का ही, पॉइंटिंग सदिश की परिभाषा दीजिए। अब आप देख रहे हैं पॉइंटिंग सदिश जो क्वेश्चन बना है यह यूनिट थर्ड से बना है। यूनिट थर्ड में जो लास्ट चैप्टर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एंड पोलराइजेशन, वहाँ से पूछा गया है। पॉइंटिंग सदिश की परिभाषा दीजिए। बेसिकली हेनरी पॉइंटिंग एक साइंटिस्ट का नेम है और हेनरी पॉइंटिंग जो साइंटिस्ट का नेम है उनके नाम के आधार पर हम एनर्जी फ्लक्स को पॉइंटिंग वेक्टर के रूप में परिभाषित करते हैं। और हम किस प्रकार से परिभाषित करते हैं? विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण की दिशा के लंबवत स्थित एकांक क्षेत्रफल से जो ऊर्जा प्रवाह की दर है, मूलतः ऊर्जा प्रवाह की दर ऊर्जा फ्लक्स कहलाती है और इस ऊर्जा फ्लक्स को ही हम हेनरी पॉइंटिंग साइंटिस्ट के नेम के आधार पर पॉइंटिंग वेक्टर कहते हैं।
फिर लास्ट ईयर क्वेश्चन जो पूछा गया वो था सोनार किस सिद्धांत पे कार्य करता है। देखिएगा, इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं अपन देंगे क्योंकि पार्ट ए का क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन पार्ट बी में होता तो थोड़ा सा हम इसको और डिटेल कर सकते थे, लेकिन मिनिमम यहाँ पर जो लिखना चाहिए वो ये है कि साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग का संक्षिप्त रूप सोनार है और इस के द्वारा हम अल्ट्रासाउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसी में परिवर्तन कर डॉपलर प्रभाव के द्वारा वस्तु की गति और उसकी दिशा का हम निर्धारण कर सकते हैं। अर्थात जैसे फॉर एग्जांपल पनडुब्बी के बारे में हमें उसकी लोकेशन ट्रेस करनी है तो पनडुब्बी की हम उपस्थिति को जान सकेंगे, साथ ही साथ पनडुब्बी के वेलोसिटी को भी डिसाइड कर पाएँगे। ये सारा काम आर्मी में बहुत, नेवल में बहुत, नेवी के अंदर बहुत यूज किया जाता है और सोनार इस सिद्धांत पे जो कार्य करेगा उससे हमें मदद मिलती है। फिर एक बड़ा एलिमेंट्री क्वेश्चन पार्ट ए में लास्ट ईयर पूछा गया, पूर्ण आंतरिक परावर्तन को परिभाषित कीजिए। आप देख रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में बेसिकली हम जो आयनोस्फीयर का रोल पढ़ते हैं, जिसमें कि हम रेडियो वेव के ट्रांसमिशन और रिसेप्शन का काम करते हैं, वह रेडियो वेव के ट्रांसमिशन और रिसेप्शन का पूरा प्रोसेस इस टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर ही आधारित है। आप इसकी परिभाषा के रूप में संक्षेप में हम कुछ बात लिख सकते हैं कि जब कभी किसी सघन माध्यम से संचरित होता हुआ प्रकाश विरल माध्यम से पृथकित पृष्ठ पर क्रांतिक कोण से अधिक कोण होने पर उसका जो पुनः उसी माध्यम में परावर्तन हो जाता है, तो जब ये पूर्ण परावर्तन हो जाता है तो हम इसे पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। तो परिभाषा में सिर्फ इतना लिखना पर्याप्त होगा, किसी सघन माध्यम में संचरित होता हुआ प्रकाश विरल माध्यम से पृथकित पृष्ठ पर separated by a rare medium क्रांतिक कोण से अधिक कोण आपतित होने पर उसका पुनः उसी माध्यम में परावर्तन होता है, यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना कहलाती है। इस, इस केस में जब कभी किसी सघन माध्यम में आपतन कोण के उस चरम मान को जिस, जिसके संगत अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाता है, वह कोण क्रिटिकल एंगल कहलाता है। फिर लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा गया, थ्रेशोल्ड ऑडिएबिलिटी क्या होती है? न्यूनतम तीव्रता की वह ध्वनि जिसे हमारे कान सुन सकते हैं, वह थ्रेशोल्ड ऑडिएबिलिटी कहलाती है। ह्यूमन ईयर की जो थ्रेशोल्ड ऑडिएबिलिटी है वह एक किलोहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर जो तीव्रता होती है टेन की power minus twelve watt per metre square होती है। ये दस क्वेश्चन जो मैंने किए, ये दस question last year part A में डिस्कस किए गए थे। इन दसों क्वेश्चंस में आप देखिएगा हम इस पेपर सेटर ने किस प्रकार से तीनों यूनिट को कवर किया है और मैंने आपको इनके आंसर लिखे हैं ये समझाने के लिए कि हम इस आंसर्स में न्यूनतम क्या लिखें, किस प्रकार से परफेक्ट आंसर हम लिख सकेंगे। पार्ट बी से और हम आज काम करते हैं। पार्ट बी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया वह पूछा गया, सिद्ध करें सरल आवर्त गति में average of K is equals to average of U, means average value of kinetic energy is equals to average value of potential energy. आप जानते हैं जब ऑसिलेटर को माध्य स्थिति से एक्स दूरी तक प्रत्यानयन बल के विरुद्ध विस्थापित किया जाता है तो उस विस्थापन को किए गए जो कार्य है वह किया गया कार्य ही पोटेंशियल एनर्जी के रूप में इकट्ठा हो जाता है और पोटेंशियल एनर्जी का जो मान निकल के आता है वह मान होता है one by two K A square sine square omega t plus phi. हमको ध्यान ये रखना है कि जब हमें कभी टाइम के रेस्पेक्ट में एवरेज निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है one upon T zero to T U D T. तो हम इस फार्मूला का प्रयोग करें और इस फार्मूला में हम ये ध्यान रखेंगे कि जीरो से कंप्लीट टाइम पीरियड के लिए चाहे वो साइन स्क्वायर का फंक्शन हो चाहे कॉस स्क्वायर का फंक्शन हो, उसमें जो इंटीग्रल का मान मिलेगा वह टी बाई टू मिलेगा। आप देखिएगा मैंने जब इस इंटीग्रल को हल किया है और इसमें साइन स्क्वायर की टर्म आ रही है जिसका इंटीग्रल का मान टी बाई टू होगा, तो average value with respect to time of potential energy is comes out to be one by four K A square. Similarly हम पोटेंशियल एनर्जी का भी, हम काइनेटिक एनर्जी का भी एवरेज एनर्जी निकाल सकते हैं। Kinetic energy is equals to half of K square cos square omega t plus phi. Average लेने के लिए वही इंटीग्रल का फॉर्मूला यूज करेंगे, one upon T zero to T one upon two half K square cos square omega t plus phi. And keep in mind please, integral value of cos square is also, uh, equals to half t by 2 as it was equals to sine square integral. So the value comes out to be 1 by 4 k square, which I have marked by equation number 2. Therefore, equation number 1 and equation number 2 is are same. Both results are same, both results are coincide. Therefore, we are in a position to say that average value of kinetic energy is equals to average value of potential energy, and this is a question which is, uh, which was asked in part B. Okay, so mm, we shall discuss and we, we will continue, um, we will keep continue our discussions tomorrow also. Thank you.